हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है कम्युनिटी रेडियो WaqtKiAwaaz के यूट्यूब चैनल WaqtKiAwaazRadio में। मैं हूं आप सभी के साथ आपकी रेडियो होस्ट अंशिका और आज हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए एक खास ड्रामा जिसका टाइटल है मूल मंत्र। तो आप सभी सुनिए हमारे डिजिटल हैंडल WaqtKiAwaazRadio पर ये ड्रामा।
नमस्कार श्रोताओं, एक बार फिर हाजिर है आपकी अपनी प्रतिभा लेकर एक नया प्रोग्राम और करती है आप सभी का स्वागत WaqtKiAwaaz में। तो सभी लोग अपना अपना काम करते रहिए, पर रेडियो की आवाज बढ़ा लीजिए। और हाँ, कहाँ हैं हमारे प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चे? चलो चलो अब सब थोड़ी देर के लिए खेलना बंद करो और दौड़ कर अपने रेडियो के पास आ जाओ। और हाँ, जरा अपने दोस्तों को भी बुला लो, क्योंकि आज हमारी उषा दीदी आपके लिए लेकर आई हैं एक मजेदार और रोचक कहानी जिसका नाम है मूल मंत्र। तो आइए सुनते हैं कि आखिरकार ये मूल मंत्र है किसका।
आज की कहानी मूल मंत्र, जिसका उद्देश्य है जल का संरक्षण स्वास्थ्य जीवन की कुंजी है। 80% बीमारियाँ प्रदूषित जल के कारण होती हैं और बचपन में जल के रखरखाव की जानकारी भविष्य के स्वस्थ समाज की गारंटी है। इसी उद्देश्य को ध्यान में रखकर आज हम अपने सुनने वालों को एक जादुई कहानी सुनाने जा रहे हैं। कहानी एक गांव की है जहां एक स्कूल था जिसमें बच्चे शायद ही कभी जाते थे, क्योंकि गांव बीमारियों का घर था और हर घर में कोई न कोई बीमार रहता था। कारण गंदगी, और इस गंदगी का कारण था जगह जगह पानी का भराव, कूड़े के ढेर और पानी का अभाव। इस स्कूल में घंटी तो बजती थी, पर बच्चों की किलकारियाँ और शोर नहीं सुनाई देता था। और तभी एक दिन एक चमत्कार हुआ। पता क्या? स्कूल के पास आम की सूखी बगिया में तेज रोशनी चमकी, सूखे पत्ते हरे भरे हो गए और वहीं पास में चंदन और चांदनी, जिनकी झोपड़ी बगिया के बगल में ही थी, उन्होंने देखा। क्या देखा? एक टट्टू और उसकी पीठ पे एक नन्ही सी प्यारी सी परी बैठी हुई और दोनों गीत गाते चले आ रहे हैं।
इलाज से है बचाव जरूरी जो है अपने हाथों में, है सफाई इस मंत्र की कुंजी जो है अपने हाथों में। इलाज से है बचाव जरूरी जो है अपने हाथों में, है सफाई इस मंत्र की कुंजी जो है अपने हाथों में। जल है जीवन, जीवन जल है, जल है जीवन जल, इसे बचाना कर्म है अपना, इसे बचाना कर्म। जल जीवन जीवन जल है जल है जीवन जल। इसे बचाना कर्म है अपना, इसे बचाना कर्म। हाँ हाँ इसे बचाना कर्म है अपना, इसे बचाना कर्म। हाँ हाँ इसे बचाना कर्म है अपना, इसे बचाना कर्म। हाँ हाँ इसे बचाना कर्म है अपना, इसे बचाना।
चांदनी और चंदन भौचक्के से रह गए। हिम्मत जुटाकर चांदनी ने पूछा
आप लोग कौन हैं?
हम आपके दोस्त और हम आए हैं तुम्हारे गाँव में, क्योंकि जब जब जहाँ जहाँ लोग दुखी, परेशान, बीमारी से ग्रसित होते हैं, हम वहाँ पहुँच जाते हैं।
तो चंदन बोला,
पर ये गधा, ये क्या कर सकता है? ये तो गधा है।
नन्ही परी बड़े ज़ोर से हँसी और बोली,
<laughs> जब तुम लोग कोई ऐसा काम करते हो जो बड़े लोगों के समझ के बाहर होता है तो वे तुम्हें गधा कहकर नहीं भगा देते। दरअसल गधा का अर्थ बेवकूफ़ी से जोड़ देते हैं, पर वास्तव में यदि देखा जाए तो गधा मनुष्य का ही प्यारा मददगार है, जैसे तुम बच्चे। और ये तो टट्टू भैया हैं जो बच्चों के दोस्त हैं।
काफ़ी लंबी बातचीत के बाद चांदनी और चंदन को पता चला कि टट्टू भैया और नन्ही परी सिर्फ़ बच्चों को ही दिखाई देती हैं। उनसे बातचीत करते हैं और वे दोनों अपनी जादुई शक्ति से बड़े बड़े चमत्कार भी कर सकते हैं। फिर क्या था भैया, चांदनी और चंदन ने आस पड़ोस के अपने कई दोस्तों को आम की बगिया में बुलाकर जमा कर दिया। रमेश, जिसका घर गाँव के गंदे तालाब के किनारे था ना, और जो साल भर से बीमार था, नन्ही परी के जादू से चंगा होकर बगिया में आ पहुँचा और फिर शुरू हुआ टट्टू भैया का प्रवचन और नन्ही परी के जादुई चमत्कार के नज़ारे। क्या हुआ? टट्टू भैया ने बताया कि दुनिया की 80 प्रतिशत बीमारियाँ गंदे पानी की वजह से होती हैं और गंदगी का मतलब है बीमारी के जीवाणुओं से भरा पानी। ये जीवाणु टट्टू भैया ने बताया कि वे आँख से नहीं दिखाई देते हैं, पर जब ये पानी हमारे अंदर जाता है ना तो तरह तरह की बीमारियाँ जैसे दस्त, उल्टी, हैज़ा, बुखार हो जाता है। धीरे धीरे लोग कमज़ोर हो जाते हैं और फिर बड़ी बड़ी भयंकर बीमारियाँ भी उन्हें पकड़ लेती और अब डॉक्टर भी उनके लिए कुछ नहीं कर सकता, ना उन्हें बचा सकता है। इस पर बच्चे लगे सवाल पूछने, भैया ये पानी कैसे गंदा हो जाता है? भैया गंदा पानी कहाँ से आता है? हमारे गाँव में सात हैंडपम्प है भैया और पाँच ही में पानी आता, कुएँ भी सूखे पड़े हैं भैया, ये सब पानी गया तो कहाँ गया है? ये पानी गंदा कैसे होता है? तभी नन्ही परी ने बच्चों को शांत किया और अपनी जादू की छड़ी घुमाई और बोली, लो, तुम्हारे हर सवाल का जवाब। डरना मत बच्चों, पर देखना और समझना।
बच्चों, मेरी रक्षा करो। मैं पानी हूँ। मैं पेड़, पौधे, खेत, जानवर, पक्षियों और मनुष्यों को जीवन देता हूँ। मैं मर गया तो पृथ्वी पर जीवन सदा के लिए समाप्त हो जाएगा। इस संसार में सत्तर प्रतिशत भाग पानी है और केवल तीस प्रतिशत भाग ज़मीन जिस पर आप सब रहते हैं। मैं कई रूपों में आपके चारों ओर जीवन देने को फैला हूँ, जैसे नदियाँ, बर्फ़ के तालाब, झील, समुद्र और ज़मीन के नीचे पानी के बड़े बड़े भंडार में केवल 20 प्रतिशत पानी पीने और खेती करने के योग्य है और उसे भी मनुष्य गंदा करता जा रहा है। मेरी रक्षा करो, मेरी रक्षा करो, मुझे मरने से बचा लो, मुझे मरने से बचा लो, मुझे बचा लो।
इतना कहकर पानी फिर रोता हुआ खामोशी से पिघलते मोम की तरह अपनी जगह पर वापस चला गया। बच्चे एकदम सन्नाटे में घबरा कर अपने गाँव की तरफ़ देखने लगे। टट्टू भैया ने खामोशी तोड़ी और बच्चों के मन में उठ रहे प्रश्नों का उत्तर देना शुरू किया।
बच्चों, मेरे दोस्तों, मुझे मालूम है तुम सोच रहे हो हमने पानी को कैसे गंदा किया है। मैं बताता हूँ, परेशान ना हो। तुमसे ज़्यादा गंदगी तुम्हारे माता पिता और बड़े लोग फैला रहे हैं और उससे जो दुनिया वह तुम्हारे लिए छोड़ के जाएँगे वह जहर से भरी होगी। इसलिए बच्चों, तुम्हें अभी से अपनी आदतें सुधारनी होंगी। बड़ों को भी कुछ करके दिखाना होगा, चाहे वे तुम्हें गधा कहें।
तो सुनो, शहरों में बड़ी बड़ी मिल फैक्ट्रियों का गंदा पानी जो लोग नदियों और तालाबों में बहा रहे हैं, जंगलों को काट काट कर पक्के सीमेंट के शहर बनाते जा रहे हैं, जहाँ से पानी ज़मीन में न जाकर जहाँ तहाँ गली कूचों में कीचड़ बना देते हैं, बाकी भाप बनकर उड़ जाता है। ऊपर से गाँव हो या शहर, लोग कूड़ा आँख बंद करके जहाँ तहाँ फेंक देते हैं और चारों तरफ़ गंदगी ही गंदगी नज़र आने लगती है।
तभी नन्ही परी ने जादू की छड़ी फिर से घुमाई और कहा, वो देखो बच्चों, अपने गाँव को। जगह जगह कूड़े के ढेर लगे। बच्चे बूढ़े सब शौच के लिए खुले में बैठे, जहाँ मक्खियाँ भिनक रही थीं। वो देखो हैंडपंप, तालाब के किनारे, नदी के किनारे और उस कुएँ के पास सब वहीं नहा रहे हैं, गंदे कपड़े धो रहे हैं। बस ये सारा गंदा पानी गलियों में भी भर रहा है और धीरे धीरे यही गंदा पानी नाली और नालियों से रिश्ता हुआ नदी तालाब को गंदा कर ज़मीन के नीचे पानी के भंडारों को भी गंदा कर देता है। इस पर सारे बच्चे बोल उठे, तो फिर हम क्या करें? इस पर टट्टू भैया ने बताया, बच्चे बहुत कुछ कर सकते हैं और वो है सफाई अभियान की शुरुआत, और वो भी घरों से और अपने स्कूल से। तो तय हुआ कि सबसे पहले एक सोखता गड्ढा नमूने की तरह स्कूल के हैंडपंप के पास बनाना उचित होगा। नन्ही परी ने बताया, ये गड्ढे पानी को सोख कर गलियों मोहल्लों को साफ सुथरा और सूखा बना देते हैं, जिससे मक्खी, मच्छर और बीमारी के कीटाणुओं को जो वहाँ पल रहे हैं ख़त्म हो जाते हैं। साथ ही इस सोखते गड्ढे से गांव के तालाब और पास की नदी में भी जो गंदा पानी नालियों और नालों से गिरता है वो बंद हो जाता है। अब सवाल था, ये गड्ढे बनाए कैसे, इसको बनाने के लिए खर्चा कितना आता है तथा ये गड्ढा बनाएगा कौन? तब टट्टू भैया ने बच्चों की दिल की बात भांप कर कहा,
चलो आज हम सब एक दूसरे की मदद से स्कूल के कीचड़ भरे आँगन में हैंड पंप के पास सोखता गड्ढा बनाएँगे। इसके लिए तुम सब आसपास पड़े आधे गुम्मे और गिट्टियाँ जमा करो। ध्यान से सुनो, एक ढेरी के पत्थर पपीते के बराबर होने चाहिए और दूसरी ढेरी के पत्थर सेब और संतरे के बराबर हों और तीसरी ढेरी के पत्थर जो नींबू के बराबर हों।
और सुनो हाँ नन्ही परी, तुम अपने जादू से एक मिट्टी का घड़ा जिसके तले में छेद हो, एक टीन का बिना ढक्कन वाला डिब्बा जो घड़े के मुंह में फिट हो जाए, वो लेकर आओ। हाँ याद रहे, टीन के तले में छेद हो। साथ में थोड़ी सी नारियल की रस्सी भी ले आना, जिसे डिब्बे में डाल देना। चलो सब दौड़कर यह सामान हैंडपंप के पास जमा करो।
बस फिर क्या था, बच्चों ने पंद्रह मिनट के अंदर हैंडपंप के पास पत्थर के तीन ढेर लगा दिए और नन्ही परी ने भी छेद वाला घड़ा, छेद वाला टीन का डब्बा और नारियल की रस्सी लाकर वहाँ पर रख दिया। इसके बाद टट्टू भैया ने बच्चों को बताया कि अब उन्हें एक गड्ढा खोदना है। गड्ढा हैंडपंप के पास जहाँ से पानी बाहर निकलता है ना, यानी नाली के पास बनाना है। ये काम भी उन्होंने परी को सौंप दिया। उन्होंने परी से कहा कि वो अपने जादू से पाँच फीट लंबा, पाँच फीट चौड़ा और पाँच फीट गहरा गड्ढा खोद दे। उन्होंने ये भी समझाया, ये गड्ढे गलियों में घर के पानी को सोखने के लिए छोटे भी बनाए जाते हैं, यानी तीन फीट लंबा, तीन फीट चौड़ा और तीन फीट गहरा। इतनी देर में नन्ही परी ने गड्ढा तैयार कर दिया और बच्चों से कहा,
बच्चों, अब तुम सबसे पहले पपीते के बराबर वाले गुम्मे गड्ढे में एक फुट तक भर दो। और हाँ, गुम्मे ठूस ठूस कर न भरना।
फिर टट्टू ने बच्चों को समझाया कि वे अब नारंगी के बराबर वाले अधे गड्ढे में डाले और नन्ही परी से कहा, परी तुम गड्ढे के मुंह में टीन का डब्बा फिट करके जहां हैंडपंप का पानी नाली में गिर रहा है ना, वहां रख दो। परी ने सही जगह पर घड़ा और टीन गड्ढे में लगा दिया। अब बारी थी नींबू के बराबर वाली गिट्टियों के गड्ढे में के ऊपर तक भरना। ये भी सब बच्चों ने मिलके कर दिया। फिर टट्टू भैया ने नन्ही परी से कहा कि नारियल की रस्सी को टीन के डिब्बे में डाल दो और फिर चंदन से कहा, चंदन तुम हैंडपंप चलाओ। चंदन ने हैंडपंप चलाया तो उसका पानी नाली से सीधा डिब्बे के मुंह में गिरने लगा। ना पानी इधर गया ना पानी उधर गया। सब बच्चे खुशी से उछलने लगे। टट्टू भैया ने बड़े गंभीरता से कहा,
बच्चों इतना मत खुश हो, अभी तुम्हारा काम पूरा नहीं हुआ है। जाओ जाकर गड्ढे के ऊपर लकड़ी की टहनियां या टीन या पुराना बोरा रखो, जिसे ऊपर से नन्ही परी लीप देगी और साफ सुथरा सूखा और सपाट दिखेगा।
एक बात और है, हर पंद्रह दिन में डब्बे से नारियल की रस्सी निकाल के उसे धो के डब्बे में फिर से डालना है।
पूरा काम खत्म होने के बाद चांदनी ने अपने दोनों दोस्तों से बड़े ताज्जुब से कहा, अरे भैया, इसमें तो कुछ पैसा ही नहीं लगा। तब नन्ही परी बोली,
सही समझा तुम लोगों ने। अगर कोई नई ईंटों का प्रयोग करना चाहे तो उसमें भी ज़्यादा से ज़्यादा 500 या 600 का खर्चा आता है। और ये गड्ढे 10 से 15 साल तक आसानी से चलते हैं। और पता है बच्चों, ये गड्ढे एक दिन में 100 से 200 बाल्टी पानी पी सकते हैं। है ना बच्चों, सस्ता और टिकाऊ तरीका धरती माँ को साफ़ रखने का, पानी का बचाव करने का। और धरती के नीचे के पानी के भंडारों को दोबारा भरने का, ताकि हमारे हैंडपंप और कुओं में फिर से पानी आने लगे।
सब बच्चे टट्टू भैया और नन्ही परी की बातों को भली प्रकार से समझ गए, पर सवाल था इन्हें बड़ों को कैसे समझाएँ, क्योंकि बड़े तो बच्चों को गधा कहकर भगा देते हैं। बच्चों की दिल की बात टट्टू भैया ने समझ ली और कहा,
बच्चों चिंता ना करो, ये सोखता गड्ढा तुम्हारे स्कूल में हम सबने मिलकर इसीलिए बनाया है ताकि तुम्हारे प्रिंसिपल साहब और टीचर जब इसे साक्षात रूप से देखें तो बिना कुछ कहे तुम्हारी बातों को अवश्य मानेंगे। और फिर होगी तुम्हारे टीचरों और तुम्हारे द्वारा एक अभियान की शुरुआत, और वह होगा सफाई अभियान। और हर घर के दरवाजों पर होंगे सोखते गड्ढे जिसमें जाएगा हर घर का गंदा पानी, और गांव होगा स्वच्छ, स्वस्थ और सुंदर।
इतना कहकर फिर जोर की हवा चलने लगी, बिजली तड़की और बच्चों ने देखा टट्टू और नन्ही परी हवा में सूरज की ओर उड़ते चले जा रहे हैं और उनका वही गीत बच्चों के कानों में गूंजता रहा।
इलाज से है बचाव जरूरी जो है अपने हाथों में, है सफाई इस मंत्र की कुंजी जो है अपने हाथों में। इलाज से है बचाव जरूरी जो है अपने हाथों में, है सफाई इस मंत्र की कुंजी जो है अपने हाथों में। जल है जीवन, जीवन जल है, जल है जीवन जल, इसे बचाना कर्म है अपना, इसे बचाना कर्म। जल है जीवन, जीवन जल है, जल है जीवन जल, इसे बचाना कर्म है अपना, इसे बचाना कर्म। हाँ हाँ इसे बचाना कर्म है अपना, इसे बचाना कर्म। हाँ हाँ इसे बचाना कर्म है अपना, इसे बचाना कर्म। हाँ हाँ इसे बचाना कर्म है अपना, इसे बचाना कर्म। हाँ हाँ इसे बचाना कर्म है अपना, इसे बचाना कर्म। हाँ हाँ इसे बचाना कर्म है।
अच्छा तो ये है मूल मंत्र सफ़ाई का। तो आप में से कितने लोग इस मंत्र को अपनाएँगे और सोखता गड्ढा बनाएँगे? और जल्दी से हाथ ऊपर कीजिए, मैं भी बुद्ध हूँ। भला रेडियो पे कैसे दिखाई देगा? तो फिर आप सब हमें पत्र लिखकर ज़रूर बताइए, जिसके लिए हमारा पता है सामुदायिक रेडियो वक्त की आवाज़, श्रमिक भारती तीन सौ बानवे, विकास नगर, लखनपुर, कानपुर। और हाँ, आप हमें फ़ोन द्वारा भी संपर्क कर सकते हैं, जिसके लिए हमारा मोबाइल नंबर है निन्यानवे छप्पन साठ छब्बीस अट्ठावन, यानी नौ नौ पाँच छः छः ज़ीरो दो छः पाँच आठ। तो अब मुझे दीजिए इजाज़त, क्योंकि घड़ी भी मुझे आँखें दिखा रही है। आपसे फिर मुलाकात होगी वक्त की आवाज़ में। तब तक के लिए नमस्कार।